नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 2 फरवरी 2022 के डेली न्यूज एनालिसिस में आपका स्वागत है। कौन कौन सी न्यूज है? तो भाई बजट की हाईलाइट्स, इसके बारे में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आज का द हिंदू एडिटोरियल भी देख लीजिए, शाम को मैं एक वीडियो अपलोड करूंगा वो भी देख लीजिएगा, जरूरी है देखनी। ओके, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसराइल को एक अपार्थाइड स्टेट बोला है। फिर चाइना और फ्रेंच ऑयल कंपनीज, एक चाइना की और एक फ्रांस की बड़ी ऑयल कंपनीज ने युगांडा की लेक एल्बर्ट के अंदर क्रूड ऑयल के एक्सप्लोरेशन के रिस्पेक्ट में एक एग्रीमेंट साइन किया, उसको देखेंगे। फिर लेप्रोसी केसेस में इंडिया यहाँ पे कहाँ खड़ा होता है इसको देखेंगे। मनरेगा की एलोकेशन को 25% कम किया गया, इसको देखेंगे। बजट 2022 में टैक्स रेट्स की बात करेंगे। और जापान के पार्लियामेंट ने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है चाइना के ह्यूमन राइट्स इशू को लेके उइगुर मुस्लिम्स के अगेंस्ट, इसको देखेंगे। तो इतनी न्यूज है। पहला वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, बैम्बूजल। बैम्बूजल का मतलब होना है कि चीट करना, फूल करना, बेवकूफ बनाना, किसी प्रकार का स्कैम करना, धोखा देना, ढकोसला करना, झूठ बोलना। जैसे कि लिखा हुआ है सेंटेंस में ही bamboozled India's largest bank in a massive counterfeit scam. मतलब उसने इंडिया के बड़े बड़े बैंकों को बेवकूफ बना दिया कुछ ना कुछ लफड़ा करके, स्कैम करके। हर्षद मेहता वाला जो इंसिडेंस हुआ था उस रिस्पेक्ट में आप देख सकते हो। हालांकि हर्षद मेहता अकेला रिस्पॉन्सिबल नहीं था, बैंक के करप्ट एम्प्लॉयज भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे। तो कोई हर्षद मेहता का फैन हो तो मैं उसको ऑफेंड नहीं कर रहा हूं। चलिए पहला आर्टिकल डिस्कस करते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर टेबल्स बजट 2022। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। मैं फिर से बता रहा हूं, बजट के रिस्पेक्ट में कोई एक कंबाइंड वीडियो ढूंढने की कोशिश मत करना। बजट को समझने के लिए आपको हॉलिस्टिक अप्रोच लेनी पड़ेगी। इसके लिए आज का एडिटोरियल, अभी जो मैं करंट अफेयर्स बता रहा हूं, शाम को वीडियो अपलोड करूंगा। कल मैं आपके साथ आने वाले 3-4 दिन तक एडिटोरियल में बजट की ही बातें होंगी और इस एक हफ्ते में बजट की सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर ने 1 फरवरी को यूनियन बजट 2022 रखा। सेशन कब शुरू हुआ था? 31 जनवरी 2022 को, जब इकोनॉमिक सर्वे रखा गया था। इस बजट में हेल्थ को लेके, वेलबींग को लेके, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके, डेवलपमेंट, एनर्जी ट्रांजिशंस को लेके, मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस के सिद्धांत को लेके बातचीत कही गई है। फिर ये बोला गया कि इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ लगभग 9.2% होगी। हालांकि 9.2% होगी कि नहीं इस बात पे डिपेंड करेगा कि ओमिक्रॉन कितना तरखाट मचाता है और ठीक-ठाक तरखाट मचा रहा है ओमिक्रॉन। फिर ऐसा बताया जा रहा है कि 14 सेक्टर्स में प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव की वजह से 60 लाख नई जॉब क्रिएट होगी। फिर भाई बोला जा रहा है कि डिजिटल करेंसी, ई पासपोर्ट, बहुत सारे नए इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया जाएगा 2022-23 में। Edible oil, wearable electronics, imitation jewellery, polish diamond, इनके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी कम की गई है, तो आगे आने वाले समय में मार्केट में ये चीजें थोड़ी सस्ती बिकेंगी। 2022-23 में जो जीडीपी के रिस्पेक्ट में आप कह लो जो डेफिसिट होगी वो 6.4 परसेंट होगी, 2021-22 में 6.9 परसेंट थी। पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज के लिए यहाँ पे टैक्स रिलीफ अनाउंस किया गया है। पर्सनल इनकम टैक्स रेट जो अभी चल रहे हैं वही रहने वाले हैं, इनमें कोई बदलाव नहीं है। अगर हम एक आउटलाइन देखें तो क्या क्या निकल के आ रहा है, तो पीएम गति शक्ति मास्टर प्लान को इंप्लीमेंट किया जा रहा है बीस हजार करोड़ के खर्चे पे। नेशनल हाईवेज नेटवर्क को एक्सपेंड किया जाएगा 2022-23 में 25,000 किलोमीटर के हाईवे जोड़े जाएंगे। फिर national master plan on expressways formulate किया जाएगा 2022-23 में, टाइमलाइन अभी के लिए पता नहीं है, ये मैंने आपको एडिटोरियल में भी बताया था। 400 नए जनरेशन वंदे भारत ट्रेन बनाई जाएंगी अगले तीन सालों में। पर्वतमाला प्रोजेक्ट के अंदर 60 किलोमीटर रोपवे प्रोजेक्ट्स बनाए जाएंगे। रोपवे पता है ना, जैसे फॉर एग्जांपल अभी कभी आप मसूरी गए हो तो मसूरी में ऊपर पहाड़ पे जाने के लिए नीचे से रोपवे जाती है, ठीक है ना, बहुत सारे हिल स्टेशन में होता है। नीचे से आपको एक बुग्गी में बैठा देंगे, वो टंगी होगी एक रॉड से, और फिर वो रॉड आपको ऊपर की तरफ लेके जाएगी बुग्गी, ठीक है ना। तो हिल के ऊपर जाने के लिए पहाड़ी इलाकों में ऐसे बहुत से रोपवे प्रोजेक्ट चलते हैं। फिर metro systems multi modal connectivity को इंप्रूव किया जाएगा। हंड्रेड गति शक्ति कारगी गति शक्ति कार्गो टर्मिनल्स बनाए जाएंगे तीन साल में। कार्गो टर्मिनल्स आपके एयरपोर्ट पे होते हैं, पोर्ट्स पे होते हैं, समुद्र वाले। फिर भाई वीट, पैडी और खरीफ और राबी क्रॉप्स के प्रोक्योरमेंट के रिस्पेक्ट में एक करोड़ फार्मर्स को बेनिफिट होगा, ऐसा बजट बोलता है। NABARD to facilitate fund with blended capital to finance startups for agriculture rural enterprise. Agriculture और रूरल एंटरप्राइज को पैसा बांटने के लिए नाबार्ड यहाँ पे प्ले में आएगा और वो पैसा मार्केट में इन्फ्यूज करेगा। फिर भाई मिनिमम सपोर्ट प्राइस के थ्रू जो डायरेक्ट पेमेंट्स जाती हैं, लगभग 2022-23 में 2.37 लाख करोड़ की पेमेंट्स जाएंगी, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। वो अलग अलग सब्सिडाइज स्कीम में जाएंगी, किसी एक स्कीम की यहाँ पे बात नहीं हो रही है। फिर कहा जा रहा है कि भाई केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट किया जाएगा पूरे देश में। 2022 को ईयर ऑफ मिलेट बोला जा रहा है और पोस्ट हार्वेस्ट वैल्यूएशन होगा मिलेट में। पोस्ट हार्वेस्ट मतलब आप कह सकते हो कि फोर्टिफिकेशन। फोर्टिफिकेशन मतलब कि किसी एक एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की जो प्रोडक्टिविटी है, ओवरऑल उसका जो न्यूट्रिएंट लोड है उसको बढ़ाना, उसके अंदर और पौष्टिकता लेके आना, उसके न्यूट्रिशनल लेवल को बनाना, इसको आप बोलते हो पोस्ट हार्वेस्ट वैल्यूएशन, जिसको कभी-कभी फोर्टिफिकेशन भी कहा जाता है। फिर भाई किसान ड्रोन्स का प्रयोग किया जाएगा क्रॉप असेसमेंट और पेस्टिसाइड स्प्रेइंग के लिए। Ken Betwa river linking project को चवालीस हजार करोड़ की कॉस्ट पे इंप्लीमेंट किया जाएगा, जिससे 9 लाख हेक्टेयर फार्मर लैंड को बेनिफिट मिलेगा। डिजिटल यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश की जाएगी और ये जो डिजिटल यूनिवर्सिटी होगी उसमें अलग-अलग इंडियन भाषाओं का प्रयोग होगा। एक वन क्लास वन टीवी जो चैनल है इसको 12 से 200 टीवी चैनल्स तक पहुंचाया जाएगा और 200 अलग-अलग टीवी चैनल्स होंगे अलग-अलग भाषा के। तो जो भी एजुकेशनल आप कह लो इंफॉर्मेशन है वो सिर्फ हिंदी इंग्लिश ही नहीं, देश में जितनी भी ज्यादातर भाषाएं बोली जाती हैं उन सब में बच्चों तक पहुंचाया जाएगा, ताकि इस समय पे जब पैंडेमिक के चलते सब कुछ बंद है बच्चों की पढ़ाई में नुकसान ना हो। फिर 68% कैपिटल प्रोक्योरमेंट बजट आपका डिफेंस का डोमेस्टिक प्रोक्योरमेंट में किया जाएगा।
मतलब डिफेंस में मान लो सौ रुपए एलोकेट किया गया है कि हम भाई सौ रुपए खर्चा करेंगे, तो सौ रुपए में से अड़सठ रुपया कैपिटल प्रोक्योरमेंट, नए मशीनरी आप कह लो ये नेवी और एयरफोर्स के एसेट्स के लिए डिप्लॉय किया जाएगा। फिर मतलब हम जो चीज खरीद रहे हैं, हम बाहर से खरीद रहे हैं, तो बाहर से खरीदने की बजाय उस चीज को इंडिया के अंदर बना के इस्तेमाल करो, इस पे फोकस होगा, अड़सठ परसेंट पैसा इंडिया के अंदर इस्तेमाल किया जाएगा। फिर जो डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट है, इसको स्टार्टअप, प्राइवेट इंडस्ट्री और एकेडमिया के लिए खोला जाएगा। पच्चीस परसेंट are N D के लिए पैसा एलोकेट किया जाएगा डिफेंस बजट में। प्राइवेट इंडस्ट्री को इनकरेज किया जाएगा ताकि मिलिट्री प्लेटफॉर्म्स के डिजाइन और डेवलपमेंट में वो इन्वॉल्व हो। फिर भाई डिजिटल फ्रंट में आरबीआई डिजिटल रुपी लॉन्च करेगा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए दो हज़ार बाईस तेईस में। Virtual digital assets, basically crypto currency की बात हो रही है, इसको तीस परसेंट पे टैक्स किया जाएगा। अगर वर्चुअल एसेट्स का गिफ्ट होता है तो it will be tax at the receiver end, जो पर्टिकुलरली उस वर्चुअल एसेट को रिसीव कर रहा है वो उस पर टैक्स देगा। मतलब मान लो आप किसी से क्रिप्टो करेंसी गिफ्ट में ले रहे हो, आपकी बहन ने आपको दो क्रिप्टो करेंसी गिफ्ट में दे दी, तो आपको उन दो क्रिप्टो करेंसी के ऊपर टैक्स तीस परसेंट टैक्स भरना पड़ेगा। फिर पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स बनाई जाएंगी पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट्स में। टैक्स इकोनॉमी फाइनेंस में ग्रीन बॉन्ड्स इशू किए जाएंगे, उनके बेसिस पे मार्केट से पैसा उठाया जाएगा। फिस्कल डेफिसिट होगी six point nine percent of the GDP, ये एक बार चेक करना पड़ेगा, सिक्स पॉइंट नाइन है, सिक्स पॉइंट फोर है, एडिटोरियल में सिक्स पॉइंट फोर लिखा था। फिर भाई जो टैक्स पेयर्स है वो दो साल तक अपडेटेड रिटर्न फाइल कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अभी के लिए क्या है कि आपको एक डेट दी जाती है, तब तक आपको टैक्स रिटर्न फाइल करना है। अब क्या है कि आप टैक्स रिटर्न तो फाइल कर दोगे, लेकिन अगले दो साल तक आप चाहो तो उस टैक्स रिटर्न में थोड़े चेंजेस कर सकते हो। चाहो तो आप सरकार को बता सकते हो कि भाई मेरी ये एक्स्ट्रा इनकम आई थी, ये मैं आपको रिपोर्ट करना भूल गया था, अब रिपोर्ट कर रहा हूं। कोऑपरेटिव सोसाइटीज पहले 18.5 परसेंट टैक्स पे करती थी मिनिमम अल्टरनेट टैक्स, और कंपनीज पे करती थी 15 परसेंट। अब कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी 15 परसेंट टैक्स पे करेंगी। कोऑपरेटिव्स के ऊपर जो सरचार्ज लगाया जाएगा वो सात परसेंट का होगा। वो कोऑपरेटिव जो सात से दस करोड़, एक से दस करोड़ रुपए कमा रही है। पर्सन विद डिसेबिलिटी को टैक्स रिलीफ दिया जाएगा। NPS account of state government employ, ये पॉइंट अभी आगे आएगा, उसको डिस्कस करते हैं। वर्चुअल डिजिटल एसेट्स को टैक्स किया जाएगा, बता दिया। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स के ऊपर टैक्स जो होता है ना, उसके ऊपर जो सरचार्ज लगता है वो मैक्सिमम पंद्रह परसेंट होगा। कट और पॉलिश डायमंड के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी है वो पांच परसेंट तक लेके जाई जाएगी। इमिटेशन ड्यूटी जो लगती है, इमिटेशन ज्वेलरी के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी लगती है उसको कम किया जाएगा। सोडियम साइनाइड के ऊपर जो ड्यूटी लगती है उसको यहाँ पे बढ़ाया जाएगा। अम्ब्रेला के ऊपर जो ड्यूटी है उसको बीस परसेंट बढ़ाया जाएगा। स्टील स्क्रैप के ऊपर जो ड्यूटी लगती है उसको एक साल के लिए एक्सटेंड किया गया है। स्टेनलेस स्टील के ऊपर जो एंटी डंपिंग ड्यूटी और काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगती थी उनको हटा दिया गया है। और श्रिम्प एक्वाकल्चर के ऊपर ड्यूटी कम कर दी गई है। हेल्थ के फील्ड में national digital health ecosystem launch किया गया है। नेशनल टेली मेंटल हेल्थ प्रोग्राम यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा मेंटल हेल्थ के लिए। तेईस टेली मेंटल हेल्थ सेंटर्स खोले जाएंगे इंडिया के अंदर, जिससे वुमेन और चिल्ड्रन को, अच्छा तेईस tele mental health centre of excellence खोले जाएंगे। National tele mental health programme launch किया जाएगा। National digital health ecosystem launch किया जाएगा। और साथ साथ मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 के थ्रू बेनिफिट्स दिए जाएंगे वुमेन को और चिल्ड्रन दोनों को।
हर घर नल से जल, मतलब हर घर के अंदर नल से, टैप से पानी पहुँचे लोगों के पास, 2022-23 में इस स्कीम को इंप्लीमेंट करने के लिए 60,000 करोड़ खर्च किए जाएँगे, 3.8 करोड़ घरों तक नल से जल पहुँचाने के लिए। जीएस पेपर थ्री में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। फिर बात की जा रही income tax slabs unchanged. Union budget 2022-23 ने income tax, personal income tax के स्लैब्स को अनचेंज्ड रखा है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अपडेटेड रिटर्न फाइल करने की सुविधा यहाँ पे आपको दी जा रही है। तो आपने भले ही 2021-22 का रिटर्न भर दिया हो, लेकिन उसके बाद भी जैसे कि अभी देखो 2021-22 में जो टैक्स आपने भरा था वो किसका भरा था, 2020-21 का भरा था। अब अगर मान लीजिए कि 2020-21 का कुछ ऐसी कमाई थी जो कि आप बताना भूल गए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, तो अगले दो साल तक आप उस कमाई के बारे में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को एक अपडेटेड इनकम टैक्स रिटर्न के थ्रू बता सकते हो। फिर भाई देखो, केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार एनपी जो इनके ऑफिशियल्स होते हैं एनपीएस में इन्वेस्ट करते हैं। अब केंद्र की सरकार के ऑफिशियल्स के पास एक सुविधा है कि उनकी कमाई का टोटल 14 परसेंट तक वो एनपीएस में इन्वेस्ट कर सकते हैं और उसका उनको टैक्स एग्जेम्पशन मिलेगा। राज्य की सरकार वालों के लिए सुविधा केवल 10 परसेंट तक टैक्स एग्जेम्पशन पाने के लिए थी। अब राज्य की सरकार को भी अपनी कमाई का 14 परसेंट तक वो एनपीएस में इन्वेस्ट करेंगे तो टैक्स एग्जेम्पशन मिल जाएगा। तो इससे होगा क्या, इससे होगा ये कि राज्य की सरकार के लोग एनपीएस में पैसा ज्यादा डालेंगे और उनको भी टैक्स बेनिफिट यहाँ पे मिल जाएँगे। ओके, नई डोमेस्टिक कंपनीज को एक कॉम्पिटिटिव बिजनेस एनवायरनमेंट देने के लिए उनके ऊपर जो टैक्स लगाया जाएगा वो 15 परसेंट होगा। मतलब एक कंसेशनल टैक्स रिजीम 15 परसेंट का यहाँ पे लाया गया है नई डोमेस्टिक कंपनीज को मदद करने के लिए। ओके, फिर कस्टम ड्यूटी कट और पॉलिश डायमंड और जेमस्टोन के ऊपर 5 परसेंट तक लेके आई गई है। सिंपली सॉन्ड डायमंड के ऊपर कोई भी कस्टम ड्यूटी नहीं होगी। देखिए इंडिया के अंदर जो भी डायमंड्स आते हैं ज्यादातर रीप्रोसेस होकर देश के बाहर निकल जाते हैं। ओके, फिर इमिटेशन ज्वेलरी को अंडर वैल्यू करके इंडिया के अंदर लाया जाता है। तो इस रिस्पेक्ट में इमिटेशन ज्वेलरी के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी है वो थोड़ा कम की गई है ताकि अंडर वैल्यूएशन यहाँ पे कम हो जाए। एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए आप कह सकते हो कि embellishment, trimming, fasteners, button, zipper, lining material, leather, furniture fitting, इस सेक्टर को बहुत से सपोर्ट्स दिए जा रहे हैं ताकि हैंडीक्राफ्ट, टेक्सटाइल और लेदर गारमेंट के सेक्टर में काम करने वाली जो कंपनी है वो अपने एक्सपोर्ट को यहाँ पे बढ़ा सके। और blended fuel, ethanol blended fuel होता है ना, तो जो फ्यूल की ब्लेंडिंग नहीं हो रही है उसके ऊपर एडिशनल डिफरेंस एक्साइज ड्यूटी लगाई जाएगी दो रुपए प्रति लीटर के हिसाब से with effect from first of October 2022। तो एक अक्टूबर 2022 तक जिस जिस पेट्रोल में ब्लेंडेड पेट्रोल बिक रहा है, और ब्लेंडिंग किसकी होगी, इथेनॉल की, वो तो ठीक है, जिस पे नहीं बिक रहा है उसके ऊपर प्रति लीटर दो रुपए की एक्साइज ड्यूटी लगाई जाएगी। जीएस पेपर थ्री में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है मनरेगा के एलोकेशन को 25 परसेंट कम कर दिया गया तिहत्तर हजार करोड़ पे। देखिए अगर आप देखो तो 2020-21 में जब कोरोना फैलना शुरू हुआ था, उस समय पे सबसे तगड़ा एलोकेशन हुआ था मनरेगा को, लगभग एक दशमलव एक एक लाख करोड़ का, ठीक है। इसने 11 करोड़ वर्कर्स की मदद की। 2020-21 के बाद आया 2021-22 का बजट, इसमें मनरेगा को एलोकेट किए गए तिहत्तर हजार करोड़ रुपए। हालाँकि साल के एंड होते होते अंठानवे हजार करोड़ का एलोकेशन किया गया, समझ गए। तो ऐसा नहीं है कि अभी इस बजट में 2022-23 के बजट में तिहत्तर हजार करोड़ रुपए एलोकेट किए जा रहे हैं मनरेगा को, तो तिहत्तर ही हजार करोड़ खर्च होंगे। साल के एंड तक आते आते सरकार बजट बढ़ा देती है। तो आप में से कुछ लोग सोचेंगे कि सर जब सरकार एंड में बजट बढ़ा ही रही है तो अभी क्यों कम कर रही है? अभी इसलिए कम कर रही है, देखो दोस्तों बात यह है ना, सरकार को भी पता है कि साल के एंड तक मनरेगा में और पैसा देना पड़ेगा, तो पहले थोड़ा कम दो ताकि राज्य की सरकारें थोड़ा सोच समझ के खर्चा करें। अभी एक लाख करोड़ सरकार दे देगी तो वो एक लाख करोड़ पहले सात आठ महीने में खत्म हो जाएगा, फिर सात आठ महीने के बाद सरकार को और पैसा देना पड़ेगा। तो सरकार ने पहले तिहत्तर हजार करोड़ रुपए दिए ताकि साल के एंड तक आते आते थोड़ा कम खत्म करे राज्य की सरकारें, तो सरकार थोड़ा और पैसा दे देगी। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो सरकार को बहुत क्रिटिसाइज किया जा रहा है क्योंकि मनरेगा के अंदर एलोकेशन हो रहा है कम। जैसा कि मैंने बताया 2020-21 में एक दशमलव ग्यारह लाख करोड़ हुआ था। 2021-22 में अगर आप देखो तो पहले तिहत्तर हजार करोड़ रुपए एलोकेट किए गए थे, लेकिन साल के एंड तक ऐसे बताया जा रहा है कि अट्ठानवे हजार करोड़ का एलोकेशन हो गया है और इस साल तिहत्तर हजार करोड़ रुपए खर्च किए गए। लेकिन एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम यह है कि 2021-22 में अंठानवे हजार करोड़ से लगभग 12,300 करोड़ ज्यादा खर्च हो गया है। तो ये जो 12,300 करोड़ है ना, वो इस साल यानी 2022-23 के तिहत्तर हजार करोड़ में से एडजस्ट होगा। तो इफेक्टिवली इस साल का बजट साठ हजार करोड़ ही बचा है मनरेगा के अंदर। तो मनरेगा का बजट और कम हो गया है, इसलिए अपोजिशन पार्टी और नॉन बीजेपी सरकारें जो चिल्ला चिल्ला के कह रही हैं कि भाई आप मनरेगा का बजट कम कर रहे हो, गाँव के इलाके में लोग कैसे रहेंगे। और आपको पता ही है कि मनरेगा एक डिमांड ड्रिवन स्कीम है, तो साल में अनस्किल्ड वर्क 100 दिन का एक रूरल फैमिली को देना यह मनरेगा के एम्बिट के अंदर आता है। इससे रूरल फैमिली से कम से कम खाने पीने का तो जुगाड़ हो जाता है। तो उसी कंटेक्स्ट में यहाँ पे सरकार की बुराई की जा रही है। अगर सरकार को सारे 9.9 crore active job card holding families को अगर काम देना है तो अभी के एलोकेशन 60,000 करोड़ जो बच रहा है उसके हिसाब से केवल 20 दिन का काम मिल पाएगा। 298 रुपीस पर डे की कॉस्ट से अगर समझा जाए तो, और इन्फ्लेशन की वजह से ये 298 रुपीस पर डे की कॉस्ट भी बढ़ेगी, तो उसके चलते ओवरऑल 20 दिन से भी कम का एवरेज निकल के आएगा जितना काम अभी 60,000 की एलोकेशन से मिल सकता है मनरेगा कार्ड होल्डर्स को। तो ये इसलिए एक टेंशन की बात यहाँ पे बताई जा रही है। जीएस पेपर 3 में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है लेप्रोसी पेशेंट के रिस्पेक्ट में। इंडिया को 2005 में लेप्रोसी फ्री डिक्लेयर कर दिया गया था, ठीक है ना। नेशनल हेल्थ पॉलिसी 2002 ये बोलती है लेप्रोसी फ्री मतलब क्या होगा कि प्रति 10,000 आबादी हमारे देश में एक केस से कम निकल के आए लेप्रोसी का। लेप्रोसी होता किसकी वजह से है? तो एक बैक्टीरिया है माइकोबैक्टीरियम लेप्रे की वजह से होता है। इसके स्किन लेजियंस हो जाते हैं, नंबनेस आ जाती है, आपके नर्वस सिस्टम के ऊपर ही अटैक करता है। जो डाटा निकल के आ रहा है नेशनल लेप्रोसी एरेडिकेशन प्रोग्राम से, ये बताता है कि पैंसठ नए लेप्रोसी केसेस इंडिया के अंदर डिटेक्ट हुए हैं 2020-21 में। पिछले साल के कंपैरिजन में ये कम है। अब आप बोलोगे सर पिछले साल में कितने केसेस थे? तो भाई 2019-20 में टोटल एक लाख चौदह हजार चार सौ इक्यावन केसेस निकल के आए थे लेप्रोसी के, और 2020-21 में पैंसठ हजार निकल के आए हैं। तो आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं हमने कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट किया है। बिहार, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल, झारखंड से छिहत्तर परसेंट नए लेप्रोसी के केसेस निकल के आए हैं। वैसे तो दुनिया की पंचानवे परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट आबादी लेप्रोसी से इम्यून है, लेकिन जो इम्यून नहीं है उनके स्किन, नर्व्स और अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और कुछ हद तक आईज के ऊपर अटैक करता है ये लेप्रोसी। और अगर इसको ट्रीट नहीं किया गया तो आपके स्किन, लिम्ब, नर्व्स को परमानेंटली डैमेज कर देगा। हालाँकि मैं आपको बता दूँ कि it is a treatable disease, multi drug therapy के थ्रू लेप्रोसी को क्योर किया जा सकता है। 6 से 24 महीने तक लेप्रोसी की मल्टी ड्रग थेरेपी चलती है और उसके बाद चीजें ठीक हो जाती हैं, मतलब लेप्रोसी इज क्योरेबल। 1 अप्रैल 2021 को टोटल एक्टिव लेप्रोसी केसेस कितने हैं इंडिया के अंदर? 57,672। 2019-20 में 7,859 बच्चों का लेप्रोसी हुआ था। 2020-21 में तीन हजार सात सौ तिरपन है number. As of October 2021 total number of active leprosy cases are 60,077। Okay, 2020-21 national leprosy eradication programme के हिसाब से चौरानवे दशमलव पचहत्तर percent, ninety four point seven five percent of patients of leprosy have been cured. 2016 में लेप्रोसी के सबसे ज्यादा केसेस आए थे एक लाख पैंतीस हजार चार सौ पिचासी। अब उसके हिसाब से देखा जाए तो बहुत ज्यादा कम हो गए। डब्ल्यू एच ओ ने एक विजन सेट किया है, zero leprosy, zero infection, zero disease, zero disability, zero stigma discrimination 2030 तक। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए इंडिया भरपूर कोशिश कर रहा है। नेक्स्ट, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसराइल को अपार्थाइड स्टेट कहा है। अपार्थाइड स्टेट क्या है? साउथ अफ्रीका में एक सिस्टम चलता था जहाँ वहाँ पे जो व्हाइट पॉपुलेशन थी वो ब्लैक पॉपुलेशन को सिस्टमैटिकली सेग्रीगेट करती थी, ना उनको पॉलिटिकल राइट्स देती थी ना इकोनॉमिक राइट्स देती थी। मतलब व्हाइट लोग अलग थे, ब्लैक लोग अलग थे। कुछ इसी प्रकार का सिस्टम इसराइल में चल रहा है और इजरायलीज ज्यूज ऐसा कर रहे हैं पैलेस्टीनियन अरब्स के साथ, यह बोलना है एमनेस्टी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट का। ठीक है, तो अगर कोई अरब गाजा में रह रहा हो, ईस्ट जेरूसलम में रह रहा हो, वेस्ट बैंक में रह रहा हो, उसके साथ बहुत गंदा ट्रीटमेंट हो रहा है, ऐसा यहाँ पे बोल दिया है एमनेस्टी इंटरनेशनल ने। इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर यायर लिपिड साहब ने इसके अगेंस्ट बोला है, कह रहा है ये सब चीजें सही नहीं है, गलत है, इसराइल को दुनिया भर में नीचा दिखाने की कोशिश की जा रही है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो झूठ बोलते हैं उसी को यहाँ पे एमनेस्टी इंटरनेशनल आके सामने बोल रहा है। इजरायली बेस्ड राइट ग्रुप है टी सेलम, बी टी सेलम, जिसने एक साल पहले कहा था कि भाई इजरायली पॉलिसीज कुछ ऐसी हैं कि वो ज्यूइश सुप्रीमेसी को फैलाना चाहते हैं from Jordan river to Mediterranean Sea.
एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? ये एक London based non governmental organisation है, ह्यूमन राइट्स के रिस्पेक्ट में ये बातचीत करता है। लंदन में बना था 1951 में। इसके बारे में और इंफॉर्मेशन आप पीपीटी से पढ़ सकते हो, पीपीटी में अवेलेबल करवा दूंगा। अब ऑब्वियसली बात है, अपार्थाइड का इल्जाम लगा इजराइल के ऊपर तो खुश कौन हो रहा होगा? तो जो पैलेस्टीनियन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन और हमास, ये दो बॉडी यहाँ पे बहुत खुश हैं। इनका ये बोलना है कि भाई एमनेस्टी इंटरनेशनल बहुत करेजियस तरीके से काम करता है, हम एमनेस्टी इंटरनेशनल के स्टैंड को सपोर्ट करते हैं वगैरह वगैरह, इन्होंने ऐसा यहाँ पे बोला है। अगली न्यूज है Chinese, Chinese French oil major seal deal for Uganda mega project. देखिए चाइना और फ्रेंच के ऑयल जायंट ने 10 बिलियन डॉलर की डील साइन की है युगांडा के एनर्जी रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए। एक ऑयल पाइपलाइन बनाई जाएगी 1443 किलोमीटर की, जो कि तंजानिया के थ्रू होती हुई जाएगी इंडियन ओशन के पोर्ट तक टांगा में, और वहां से ये जो ऑयल है वो पूरी दुनिया भर में एक्सपोर्ट किया जाएगा। ये देखिए ओवरऑल ये युगांडा दिख रहा है, युगांडा के बॉर्डर लगता है साउथ सूडान के साथ, लेफ्ट में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के साथ, ईस्ट में केनिया के साथ, साउथ में तंजानिया के साथ। लेक विक्टोरिया तंजानिया, केनिया और युगांडा के बीच में आती है, और ये जो लेक एल्बर्ट है ये आती है युगांडा और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के बीच में। यहां कहीं पे है ये आपके ऑयल के रिजर्व। कितना ऑयल का रिजर्व है? तो ऐसा एस्टिमेट किया जा रहा है कि 6.5 billion barrels of crude oil है। इसी को यहां पे ड्रिल किया जाएगा दो कंपनीज के द्वारा। एक कंपनी है फ्रांस की टोटल एनर्जीज कंपनी है, दूसरी कंपनी है चाइना की नेशनल ऑफशोर ऑयल कॉर्पोरेशन। ये लेक एल्बर्ट 160 किलोमीटर लंबी लेक है जो कि युगांडा और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के बीच का बॉर्डर बनाती है। यहां से तेल निकाला जाएगा, तंजानिया के थ्रू पाइपलाइन बनाई जाएगी और टांगा की इंडियन ओशन पोर्ट के थ्रू ये पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाएगा। प्राइमरीली चाइना अपने यहाँ पे इस तेल को मंगाएगा अपने डेवलपमेंट के लिए। लेकिन इससे अफ्रीका में जिस जगह जिस जगह से पाइपलाइन पास होगी, लेक एल्बर्ट के आसपास के इलाके में जो भी लोग रहते हैं उनके लाइवलीहुड और इकोसिस्टम पूरी तरीके से तबाह हो सकते हैं। हजारों की तादाद में जो लोग हैं वो डिस्प्लेस हो सकते हैं, वाटर रिसोर्सेज पॉल्यूटेड हो सकते हैं, पूरा का पूरा इकोसिस्टम डेंजर में आ सकता है। इन कंपनीज ने बोला जरूर है फ्रांस और चाइना की कि हम कोशिश करेंगे कि लोगों के ऊपर कम से कम इंपैक्ट हो, एनवायरनमेंट के ऊपर कम से कम इंपैक्ट हो, लेकिन इन प्रोजेक्ट्स का इंपैक्ट तो आता ही है, ये हम आप सबको पता है। फिर जापान के पार्लियामेंट ने चाइना राइट्स इश्यूज को उठाया है। देखिए जापान के ऊपर यूएस लगातार प्रेशर डालता रहता है कि तुम उइगुर माइनॉरिटीज को लेकर कुछ ना कुछ स्टेटमेंट दो। तो एक सेकंड में जापान भी यहाँ पे टेंशन में आ गया, उसने बोल दिया कि भाई उइगुर मुस्लिम पॉपुलेशन के अगेंस्ट चाइना अत्याचार कर रहा है, ये नहीं होना चाहिए वगैरह वगैरह करके एक दबा हुआ सा स्टेटमेंट जापान की पार्लियामेंट ने चाइना के अगेंस्ट दे दिया है। ये तब दिया गया है जब चाइना में बीजिंग में विंटर ओलंपिक शुरू होने वाले हैं। देखिए जापान बहुत हद तक चाइना के ऊपर, सॉरी यूएस के ऊपर डिपेंडेंट है अपनी सिक्योरिटी के लिए। यूएस की काफी चलती है जापान में, तो जापान ने यहाँ पे बोल तो दिया है, लेकिन जापान ये भी जानता है कि चाइना के साथ इकोनॉमिक रिलेशन बहुत जरूरी है। इस चक्कर में जापान ने बहुत दबा हुआ स्टेटमेंट दिया और पलट के चाइना बोल रहा है कि ये तो पॉलिटिकल प्रोवोकेशन है, हमारे इंटरनल अफेयर्स में इंटरफियर किया जा रहा है, तो इस प्रकार की बातें निकलती रहती हैं। उइगुर मुस्लिम माइनॉरिटीज एक मुस्लिम माइनॉरिटी टर्किक एथनिक ग्रुप है, ज्यादा पढ़ना चाहते हैं तो पीपीटी में information available. Thank you for watching friends. यहाँ पे लेक्चर खत्म करता हूँ, थोड़ा जल्दी खत्म किया आज लेक्चर को, आई होप, लेकिन काम की सारी चीजें आपको बता दी, कुछ भी छूटा नहीं। So thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ वीडियो को शेयर करिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। Have a great day friends, good bye. हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के जरूर हेल्प करिएगा, that is specifically very very helpful. Good bye friends.